प्रणाम बच्चों। पार्ट नंबर थ्री में बेटा हम what is global warming actually आगे के जो पर्टिकुलर पार्ट्स थे, दो पार्ट्स उसमें हमने वेदर और क्लाइमेटिक कंडीशंस के पर्टिकुलर इफ़ेक्ट्स को समझा, उनके डेफिनेशंस को क्लियर किया। ओके उसके साथ साथ हमने ग्रीन हाउस फ़ार्मिंग का टॉपिक भी प्रॉपरली देखा था। अब हम ग्लोबल वार्मिंग की कंडीशंस देखते हैं बेटा कि पर्टिकुलर वो क्या रीजंस है जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग जैसी प्रॉब्लम धीरे धीरे हमारे अर्थ पर बढ़ती चली गई बेटा और हमारे टेम्परेचर में जिस तरीके से इंक्रीजिंग हुआ और उसने किस तरीके से हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर को एक तरीके से डैमेज किया। तो यहाँ पे देखते हैं कि global warming refers to an unequal and continual rise in the average temperature of the earth climate system due to the green house gases. Clear? Green house gases की वजह से बेटा अर्थ का जो टेम्परेचर है धीरे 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 जो उसका एवरेज टेम्परेचर है वो काफ़ी बढ़ता जा रहा है है ना? काफ़ी गर्मी बढ़ती चली जा रही है और इसके बहुत ही बैड इफ़ेक्ट्स हमको हमारे क्लाइमेटिक कंडीशंस में दिख रहे हैं। It occurs when the certain gases in the atmosphere entrap the infrared radiation UV rays. Clear? एक बैड इफेक्ट ये भी है कि पर्टिकुलरली जो अल्ट्रावायलेट रेज है, हमको पता है बेटा कि अर्थ का जो पर्टिकुलर ग्लोब है उसमें जो एटमॉस्फेरिक लेयर होती है तो हमको पता है कि ओजोन लेयर होती है। ये ओजोन लेयर है जो हमको सन की अल्ट्रावायलेट रेज और इन चीज़ों से प्रोटेक्ट करती है। लेकिन आपने सिक्स में भी पढ़ा होगा, फिफ्थ में भी पढ़ा होगा, है ना, साइंस सब्जेक्ट में आपके बहुत कई बार ये टॉपिक आया होगा कि ओजोन लेयर धीरे धीरे काफ़ी डैमेज हो चुकी है, है ना, उसमें होल्स हो गए हैं जिसकी वजह से अल्ट्रावायलेट रेज डायरेक्टली सन अर्थ पे आती है बेटा और बहुत बैड इफेक्ट्स है वो हर तरीके के लिविंग ऑर्गेनिज्म को। क्लियर? ह्यूमन बॉडी को तो बहुत ही ज़्यादा बैड इफेक्ट होती है, कई तरीके के स्किन के कैंसर्स होते हैं और तरह तरह की दूसरी डिजीज़ का शिकार हम यूवी रेज की वजह से होते हैं। This effect makes the planet warmer which subsequently reaches to the global warming. और इन्हीं इफ़ेक्ट्स की वजह से बेटा हमारा जो अर्थ है, हमारी जो प्लानट है, वो धीरे धीरे कैसे होती जा रही है, उसका टेम्परेचर इंक्रीज होता जा रहा है, वो गर्म होती जा रही है। ओके, तो यहाँ पे हम आपको एक पर्टिकुलर पिक्चर दिया है बेटा, उस पिक्चर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लाइफ के आसपास हमको हर जगह दिखाई देती है, बराबर। व्हीकल्स दिखाए हैं, इंडस्ट्रीज दिखाई है, हमारे हाउस के अंदर जो फ्रिज है, एसी है, टीवी है, बराबर। ऐसे पर्टिकुलर एक तरीके से देखा जाए तो कुछ इस तरीके की कमोडिटीज़ है जो हमारी लाइफ में बहुत आज के समय में हम उनको ज़रूरी मान के चलते हैं। फिर फॉरेस्ट फायर की बात हुई है, तो ये सारी चीज़ें बेटा धीरे धीरे ये चीज़ें इतनी बढ़ती चली जा रही हैं और जिनके ऊपर कोई कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। तो हम देख सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ जो पॉइजनस गैसेस है वो जो है एटमॉस्फेयर में डेली बेटा एबंडेंट वे में जो है वो इंक्रीज़ होती जा रही है और उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग की जो प्रॉब्लम है बेटा वो डे बाय डे जो है बहुत ही एक तरीके से देखा जाए तो बहुत डिफ़िकल्ट बना दिया है। कितनी भी इफोर्ट्स लगाओ लेकिन जो है उन कोशिशों में कहीं ना कहीं अभी भी बहुत सारी कमियां हैं। अभी आप दिल्ली का पॉल्यूशन का ग्राफ देख ही रहे हो, अभी आगे के पॉइंट में आएगा तब मैं आपको बताती हूँ। अब यहाँ पे देखो बेटा न्यूज़ फ्रॉम the newspaper. अब जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम बेटा धीरे धीरे बहुत ज़्यादा हमारे एटमॉस्फेयर को जो है हमारे क्लाइमेटिक कंडीशंस को जो है डैमेज करती जा रही है। तो यहाँ पे लास्ट फिफ्टीन इयर्स के न्यूज़पेपर का कुछ ग्राफ दिया है जिससे हम समझ सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की प्रॉब्लम की वजह से अलग अलग जोन में क्या चेंजेस आए हैं, बराबर अर्थ के अलग अलग पार्ट में क्या चेंजेस आए हैं, कंट्रीज़ में क्या चेंजेस आए हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि average increase of the five degree Celsius in the temperature in West Europe heat experience, बराबर वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ बेटा जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती है वहाँ पे उनका जो एवरेज जो नॉर्मल टेम्परेचर हमेशा रहता था लास्ट थर्टी फाइव ईयर्स, मतलब हम क्लाइमेटिक कंडीशन के हिसाब से मानते हैं तो फाइव डिग्री सेल्सियस इंक्रीज़ हो चुका है। अगर अप्रोक्सीमेटली ऐसा हम मान के चलें कि नॉर्मल टेम्परेचर उनका हमेशा जो है फिफ्टीन डिग्री ट्वेंटी डिग्री रहता था या ट्वेंटी फाइव डिग्री रहता था तो उसमें फाइव डिग्री इंक्रीज़ हो गया है, अगर यानी कि ट्वेंटी फाइव डिग्री अगर रहता था तो थर्टी डिग्री के आसपास अब एवरेज बन चुका है, तो ये बहुत बड़ी बात है। फिर देखो fourteen degree Celsius temperature in Darjeeling reaches to the maximum of twenty eight degree Celsius two thousand nine C. ठीक है, दार्जिलिंग बहुत ही फेमस इंडिया का हिल स्टेशन माना जाता है बेटा। हम गर्मियों में अक्सर दार्जिलिंग है, शिमला है, कुल्लू है, मनाली है, ऐसी प्लेसेस पे जाते हैं। तो दार्जिलिंग का जो नॉर्मल टेम्परेचर हमेशा 14 डिग्री के आसपास रहता था 2009, बराबर ये सबसे ज़्यादा हॉटेस्ट ईयर उस सिटी के लिए माना गया जहाँ पे 28 डिग्री सेल्सियस उसका टेम्परेचर उस साल रहा था। Snowfall in desert area, desert area में स्नोफॉल होना। Mumbai receive the 942 M L rain in one day 2005 से, इस दिन को कौन भूल सकता है, है ना। लगभग 150 पीपल्स जो है बेटा माना जाता है कि कितने सारे लोग, डेढ़ सौ के करीब लोग उस दिन आ, मर गए थे। बहुत सारे लोग तो अपनी गाड़ियों में, क्योंकि इतनी बारिश हुई थी कि सब जगह ब्लॉकेज हो गया था, लोग जहाँ फंसे थे वहीं के वहीं रह गए, बराबर उनको अपने घर तक पहुँचने का भी रास्ता नहीं मिला। पर्टिकुलरली रोड पे ट्रैफिक इतना जाम हो गया था, गाड़ियाँ जाम हो गई थी, कुछ लोगों के जो कारों के ऑटोमेटिक सिस्टम्स थे बेटा वो बंद हो गए और लोग अपनी ही गाड़ियों में कहीं पानी भर गया तो कहीं दम घुट गया किसी का, और कितनी डेथ हुई थी। तो ये 2005 का ये जो डे है पर्टिकुलरली, इसको कोई भूल नहीं सकता है भारत में। एक ही दिन में इतनी बारिश होना और इतने सारे लोगों का मरना। Increasing the temperature in Australia 2005 में रिकॉर्ड हुआ था। Then Sundarban is submerging. हम सभी जानते हैं बेटा सुंदरबन का जो इलाका है, पूरा पूरा जो जंगल है बेटा, हाँ, अपने आप में एक तरीके से देखा जाए तो आ, हर तरीके का बायोडाइवर्सिटिकल फॉर्म वहाँ पे हमको देखने को मिलता है। लगभग पहले जो है ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट जो है बेटा सुंदरबन का इलाका, इन फॉरेस्ट एरिया का इलाका जो है पानी में सबमर्ज था, लेकिन धीरे धीरे वो फोर्टी परसेंट से बढ़ के जो है थर्टी परसेंट से बढ़ के जो है अब फिफ्टी परसेंट हो गया है। और अभी तो आपने six to seven month ago जो फ्लड आया था पर्टिकुलरली, उसमें हमने देखा कि लगभग जंगल जंगल का सेवेंटी परसेंट पार्ट जो है पानी पानी हो गया था, है ना। राइनोज वगैरह हमने देखा, एलिफेंट जो है गाँव तक चले आए थे, राइनोज है वो हाईवे पे आके बैठे हुए थे। कितने सारे जानवरों की तो बेटा पानी इतना भर गया था जंगलों में कि उनकी डेथ हो गई। तो ये भी सोचने वाली बात है। फिर देखो reduction of the five kilometre in Khumbu snow river of Nepal. Nepal की जो स्नो रिवर है ज़्यादातर वो ट्वेल्व मंथ लगभग बर्फ़ से जमी ही रहती है बेटा, खुम्बू रिवर। उस रिडक्शन फाइव किलोमीटर यानी कि जो नदी की पर्टिकुलरली एक तरीके से जो उसकी लेंथ है बेटा, धीरे धीरे उसकी लेंथ जो है वो कम होती चली जा रही है। और फाइव किलोमीटर मतलब उसका तरीके से देखा जाए तो उसकी लंबाई पाँच किलोमीटर के करीब घट गई है। Ice cap of the size of three thousand two hundred and fifty square kilometres melt within thirty five days in Antarctica. Antarctica में सिर्फ पैंतीस दिन के अंदर बेटा, only thirty five days, thirty five days में three thousand two hundred and fifty square kilometre के आइस कैप्स, बड़े बड़े ग्लेशियर्स के वहाँ पे तो माउंटेन्स होते हैं, उनका पिघल जाना बेटा, मेल्ट होना, बराबर। और जब ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं बेटा तो हमको पता है एंटार्क्टिका पूरा का पूरा एक तरीके से देखा जाए तो ग्लेशियर्स माउंटेन्स है और ओशनिक पार्ट है। तो जब ग्लेशियर्स मेल्ट होते हैं तो वो पानी जो है ओशंस में जमा होने लगता है और फिर ओशंस का जो वाटर बॉडी स्ट्रक्चर है वो क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो इसकी भी एक बैड इफेक्ट होती है कि जो कोस्टल रीजन एरिया है बेटा धीरे धीरे सबमर्ज होने लगते हैं। फिर sources of river are drying up, बहुत सारी ऐसी नदियाँ हैं बेटा जिनके सोर्सेज जो है वो ड्राई अप होते चले जा रहे हैं। ओके, अब इसके बाद आगे चलते हैं, देखते हैं कि how does the earth get heated, कैसे अर्थ बेटा धीरे धीरे उसका टेम्परेचर कैसे बढ़ रहा है। The green house gases like a carbon dioxide, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon जिसको हम सी एफ सी गैस के नाम से जानते हैं बेटा, halocarbon play an active role in the green house effect. The increasing in the proportion of these gases leads to the problem of global warming and climate change. बराबर, ये सारे जो गैसेज है बेटा, क्योंकि हम तरह तरह के व्हीकल्स है बेटा, इंडस्ट्रियल वर्क हो रहा है हमारी डेली लाइफ में, हमारे घरों में इतनी सारी चीज़ें हैं बेटा जो कई तरीके के पॉइजनस गैस को रिलीज़ करती हैं। हमने आगे जो पिक्चर देखा उसमें भी हमको दिख रहा है।
तो इतने सारे बेटा, और धीरे धीरे पॉपुलेशन का ग्राफ कितना बढ़ गया है। अगर पॉपुलेशन बढ़ रही है बेटा तो यूजेस बढ़ेंगे यूजेस बढ़ेंगे तो ये सारी चीज़ें जो है कितने अबंडेंट वे में यूज़ हो रही हैं और कितना मतलब एक तरीके से देखा जाए तो इसमें रूल्स रेगुलेशन का भी हम देखते हैं। कहने को भले बड़े बड़े डेवलप्ड नेशन या डेवलपिंग नेशंस ऐसा बोले कि हम रूल्स रेगुलेशन का पालन कर रहे हैं, कि हम हम भारत में ही देखते हैं इंडस्ट्रियल जोन के लिए रूल्स बने हुए हैं, ट्रैफिक के लिए रूल्स बने हुए हैं, लेकिन फॉलो कितने लोग करते हैं। तो यहाँ पे हमको दिख रहा है 1995 से 2004 का मीन टेम्परेचर यहाँ पे दिखाया हुआ है। अब देखो increase in the temperature by 0.6 degree Celsius in the last 100 years. अब आप सोच रहे होगे कि मैम 0.6 ही तो है, पर बेटा 0.6 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर का पिछले 100 सालों में बढ़ जाना अर्थ के टेम्परेचर का, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, बराबर। जिस दिन ये टेम्परेचर प्लस वन चला गया ना, मतलब हमारा अर्थ पे जिंदा रहना, मतलब प्लस वन भी मैं नहीं बोल रही, अभी भी ये ज़ीरो पॉइंट समथिंग कुछ और बढ़ जाएगा ना, अगर डबल then triple then हो गया ना, उसके बाद हम यहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, इतनी ज़्यादा गर्मी बढ़ जाएगी, बराबर, हम जिंदा नहीं रह पाएंगे यहाँ पे। क्लियर? तो 0.6 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर ये छोटा मोटा बेटा आंकड़ा नहीं है, बहुत बड़ा है। लास्ट हंड्रेड ईयर्स में हमारे अर्थ का टेम्परेचर इतना बढ़ चुका है, जिस दिन ये प्लस में चला गया तो शायद अर्थ पे कुछ भी बचेगा नहीं, इतनी गर्मी बढ़ जाएगी। ओके, यहाँ पे आपको सब पॉइजनस गैसेस का बेटा अलग-अलग जो है प्रोपोर्शन दिया है। जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन है 65 percent C F C release होता है बेटा, होलो कार्बन 0.5 परसेंट है, मीथेन गैस 10 परसेंट रिलीज हो रही है, carbon dioxide 64 percent, C O two, बराबर। हम देख सकते हैं कि जिन पर्टिकुलर उनको यूज़ करने वाले चीज़ें हमारे डेली लाइफ के आसपास बहुत ज़्यादा है तो उनकी मात्रा बहुत ज़्यादा है। Hundred years ago the amount of the C O two was two hundred and seventy five P P M, today it is three hundred and fifty P P M. सौ साल पहले बेटा अर्थ का जो मतलब सी ओ टू का जो पी पी एम था, बराबर, पी पी एम मीन्स के पार्ट पर मिलियन, बराबर, पर मिलियन जो पार्ट है उसका इंक्रीज होता है सी ओ टू गैस, हमको पता है, तो वो 275 पीपीएम था। आज के डे में कितना है, 350 पीपीएम, बराबर। अभी दिल्ली का टेम्परेचर जिस तरीके से पॉइजनस गैसेस की वजह से एटमॉस्फेयर जितना उसका पॉल्यूट हुआ है, आजकल आप डेली देखते होगे ये पीपीएम, बराबर, और बताया जाता है कि कितना बढ़ रहा है कितना घट रहा है। ओके, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो बेटा कि दिल्ली के अंदर तो अभी सांस लेना भी मुश्किल है, इतनी ज़्यादा पॉइजनस गैस वहाँ पे रिलीज़ हुई है। ऊपर से हरियाणा पंजाब की तरफ बेटा किसान पराली जला रहे हैं और उसकी वजह से जो है, और विंटर का टाइम आ गया है तो हमेशा जो है वहाँ पे सुबह के वक्त बेटा फॉग और मतलब धुंध ये सब का प्रॉब्लम बहुत होता है। तो हमको पता है कि अगर क्लाउड है बेटा, फॉग है, ऐसे सब कंडीशंस होती है तो उस समय जो है एटमॉस्फेयर में जो पॉइजनस गैसेस होती है वो एक लेयर पे जाने के बाद रुक जाती है बेटा, नीचे की तरफ ही रह जाती है। वो एटमॉस्फेयर में ऊपर के साइड पास आउट नहीं होती, जिसकी वजह से एटमॉस्फेयर क्लीन और प्योर नहीं बन पाता है। और यही प्रॉब्लम दिल्ली हर साल फेस करता है। यहाँ पे हमको ग्लोबल टेम्परेचर का ग्राफ बताया बेटा, 1860 से स्टार्ट होके 2000 बराबर लगभग 150 साल का ग्राफ है। हम देख सकते हैं कि किस तरीके से हमारा जो टेम्परेचर है बेटा, है ना, जो रेड लाइन है वो एवरी फाइव इयर्स के बाद का एवरेज टेम्परेचर बता रही है और जो ब्लैक डॉटेड लाइन है वो एनुअल एवरेज टेम्परेचर को बता रही है बेटा। हम उसका इंक्रीजिंग फॉर्म देख रहे हैं। ओके, 2000 तक 0.4 था, लास्ट ट्वेंटी इयर्स में तो हमने जो रफ्तार पकड़ी है इस दुनिया ने बेटा, तो हम समझ सकते हैं कि 0.6 हो चुका है। ओके, अब इसके बाद यहाँ पे कॉलम दिया है बेटा, इस कॉलम के अंदर पर्टिकुलरली उन चीज़ों के बारे में बताया है कि देखो कि study the table given below, state how much are we responsible in adding to the temperature of the earth. बराबर, ये पर्टिकुलरली वो एक तरीके से देखा जाए तो बेटा इनको एक्टिविटीज़ बोलें, इनको हम वो कमोडिटीज़ बोलें, बराबर, ये वो चीज़ें हैं जो हमेशा अक्सर हमारे लाइफ के आसपास हमारे लिए बहुत जीवन ज़रूरी चीज़ें बन गई हैं ये, इनके बिना आजकल हमारा चलता नहीं है। लेकिन ये कितने प्रोपोर्शन में बेटा पॉइजनस गैसेस को रिलीज़ करती हैं उसका एक एवरेज ग्राफ दिया हुआ है, ईयरली ग्राफ दिया हुआ है। ओके, दिख रहा है। तो थर्मल पावर स्टेशन बेटा टू हंड्रेड एम डब्ल्यू लिखा हुआ है, ईयरली नाइन लाख टन, बराबर, ईयरली कितना रिलीज़ करता है, nine lakh ton. Motor car yearly seventeen crore ton. AC बेटा ऑन एवरेज टू आवर्स, है ना, हर दो घंटे में बेटा ट्वेंटी फोर आवर्स में two thousand two hundred and thirty K G. Okay, TV television जो हमारे घरों में चलता है बेटा चौबीस घंटे के अंदर one hundred and ninety K G. Tubelight twenty four hours में eighty eight K G, computer twenty four hours में one hundred and thirty K G और फ्रिज ट्वेंटी फोर आवर्स में nine hundred and twenty K G. आप अंदाज़ा लगा सकते हो बेटा कि कितना बड़ा जो है ग्राफ है। और कुछ tubelight, computer, fridge, TV, AC ये तो आजकल हमारे घरों में नॉर्मल चीज़ें हो गई हैं, इनके बिना तो चलता नहीं है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कितनी पॉइजनस गैसेस बेटा 24 घंटे में रिलीज़ करते हैं। ओके, तो आप सारा कैलकुलेशन करोगे तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कितना ज़्यादा होगा। अब मीथेन की बात करते हैं बेटा, C H four, the massive increasing in the methane proportion from 315 ppm in the year 1750 to 1764 ppm in the year 2005 was due to the reasons listed below. अब यहाँ पे हम देख सकते हैं बेटा कि 1750 से 1764 के टाइम पे थ्री हंड्रेड फिफ्टीन पीपीएम तक मीथेन का प्रोपोर्शन चला गया था, बराबर? तो यहाँ पे हमको कुछ रीजंस बताएँगे कि एक्सेलिंग्स ऑफ़ the मतलब मीथेन गैस रिलीज़ होने के रीजंस क्या हैं बेटा? तो exhalings of the animals and metabolism process बराबर? एक तरीके से एन, एन, जो एनिमल्स की एक्सेलिंग करने की जो प्रोसेस है बेटा, श्वासोच्छ्वास करने की प्रोसेस, उसके साथ मेटाबॉलिज्म है ना। अक्सर आपने काऊ है, कैमल है, इनके मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस का मतलब क्या होता है कि ये जब खाना चबाते रहते हैं बेटा, तो अक्सर एक तरीके की आप अगर इनके आसपास होंगे तो आपको एक बैड बहुत ही आ, मतलब एक तरीके से स्मेल आएगी, बहुत ही बैड स्मेल होती है, बराबर। और आ, हमको लगेगा कि जैसे कुछ गैस जैसा मतलब हमारे आसपास वहाँ नज़दीक में फील होगा हमको। तो मेटाबॉलिज्म प्रोसेस के टाइम पे बेटा इस तरीके के गैसेस रिलीज़ होते हैं। मिथेन लगभग 14 करोड़ टन है बेटा। पैडी कल्टीवेशन के टाइम पे 15 करोड़ टन और decomposition of the biodegradable waste, बराबर जब वेस्ट को बेटा डी डिकम्पोज किया जाता है उस समय सेवन करोड़ टन जो है बेटा मिथेन गैस जो है रिलीज होती है। आप अंदाज़ा लगा सकते हो बहुत बड़ा ग्राफ है। अब नाइट्रोस ऑक्साइड की बात करते हैं। The proportion of the nitrous oxide has increase from 217 ppm to recent 319 ppm। बेटा ये आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि 270 से 319 ppm होने का मतलब क्या है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी को देख सकते हैं हम कि due to the use of the foam, plastic, refrigerator, AC circuit, aerosol spray, जो कि वो पिक्चर में ये सारी चीज़ें दिखाई हुई हैं, आप अंदाज़ा लगा सकते हो। The minute particles having the size ranging from one micron to ten micron is known as the aerosol, बराबर वन माइक्रोन से बेटा टेन माइक्रोन में उनकी जो पर्टिकुलरली जो रैंगिंग फॉर्म है, साइज है उनका जो बढ़ना है बेटा, उसको हम एरोजोल कहते हैं। Etcetera there has been an increasing in the C F C, और ये जो पर्टिकुलर एरोजोल है वो सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन को बढ़ाने का काम करते हैं। ओके, अब इसके बाद हम देखते हैं बेटा थिंग्स टू नो में लिखा है कि as per the resolution passed by the UN on twenty third January nineteen hundred ninety five, sixteen September is observed as the ozone day. बहुत ही मोस्ट आईएमपी डेट है बेटा, अक्सर जनरल नॉलेज की एग्जाम्स में पूछी जाती है। तो यूनाइटेड नेशन ने सिक्सटीन सितंबर को ओजोन डे के रूप में हर साल हम सेलिब्रेट करते हैं। After 1980 year 2007 was the hottest year. 1980 के बाद बेटा दुनिया के सबसे गर्म सालों में अगर हम माने तो हॉटेस्ट ईयर में 2007, 2007 में बहुत गर्मी पड़ी थी। अब यहाँ पे हम ग्लोबल वार्मिंग के एक बैड इफेक्ट देख सकते हैं कि effect of the global warming. Changes are observed in the growth and development of the vegetation. Certain species of the birds are now disappearing such as the sparrow and vultures. हमको टेम्परेचर में बेटा एक तरीके से जो बदलाव आया है, बराबर, हम उसको मतलब ऑब्जर्व कर सकते हैं, हम देख सकते हैं कि इस बदलाव की वजह से बेटा कितने सारे मतलब वेजिटेशन है तरह तरह के फूल, पौधे, फल, फूल, सब चीज़ें बेटा, जिनका ग्रोथ, जिनका डेवलपमेंट जो है बेटा वो रुक सा गया है। कुछ तो है के जिनका अस्तित्व ही ख़त्म होते जा रहा है। फिर ऐसे ही स्पेसीज की बात करें, हम बर्ड्स की बात करें बेटा, वो डिसअपियर हो चुके हैं, है ना। अब कभी कभार दिखते हैं या बहुत कम दिखाई देते हैं, जैसे कि स्पैरोज है, चिड़िया है, वल्चर्स है, जो अक्सर हमको बहुत पहले तो चिड़िया तो मतलब हमेशा घरों के आसपास फूल पौधे होते थे बेटा, तो अक्सर तरह तरह की चिड़ियाएँ दिखती थी, बराबर। हम मुझे तो मेरे बचपन का घर याद है, हमारा गार्डन बहुत बड़ा था, तो, तो सुबह के टाइम पे तो तरह तरह की कलर कलर की चिड़ियाएँ आके बहुत ज़्यादा मतलब फ्लावर के प्लांट्स बहुत थे, तो अक्सर आकर वहाँ पे बैठती थी। लेकिन अब रेयरली हमको ये दिखते हैं, है ना। आजकल तो फ्लैट का कल्चर बढ़ गया है, तो ज़्यादातर बर्ड्स में हमको बस वही पिजन्स दिखाई देते हैं। Two thousand glaciers of the Himalayas have resided melted. आप देख सकते हो कि लगभग 2000 के करीब ग्लेशियर जो है बेटा हिमालयन जोन में पिघल चुके हैं। छोटा मोटा ग्राफ नहीं है, बहुत बड़ा ग्राफ है, बराबर। यहाँ पे आपको ग्लेशियर्स का एक साइज़ दिखाया हुआ है। आप मई ट्वेल्व टू थाउजेंड वन का सेम एज ग्लेशियर का पिक्चर है बेटा, आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि किस तरीके से वो मेल्ट आउट हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे देखो पीछे के बैकग्राउंड में भी आपको स्नो कवर्ड माउंटेन दिख रहा है, लेकिन सेकंड पिक्चर से आपको वो दिखाई नहीं दे रहा है, बराबर क्लियर हो रहा है ज़मीन का एरिया। मई ट्वेल्व टू थाउजेंड वन बेटा, और जुलाई वन टू थाउजेंड थ्री में देखो किस तरीके से एक तरीके से मेल्ट आउट हो गया है और कितने सुकड़ता चला जा रहा है। फिर जून नाइनटीन टू थाउजेंड सिक्स में देखो बेटा, है ना, लगभग ये यहाँ पे एक तरीके से देखा जाए तो सेवेंटी फाइव परसेंट दिख रहा है। अब यहाँ पे थर्ड पिक्चर में हमको फिफ्टी परसेंट दिख रहा है। ये टू थाउजेंड सिक्स का पिक्चर है और अभी पंद्रह साल के बाद पता नहीं इसका साइज़ क्या बचा होगा। अगर इसका ये एग्जाम्पल अगर आपको समझना हो बेटा तो मैं एक आपको एग्जाम्पल गंगोत्री का देख सकती हूँ। हमको पता है कि बेटा माँ गंगा गंगोत्री से निकलती हैं और गौमुख जो है ग्लेशियर उनका जो है एक तरीके से ऑर्गिन मतलब माना जाता है, वहीं से वो निकलती हैं। लगभग ये जो गंगोत्री, ये जो पर्टिकुलर गौमुख का देखा जाए तो पूरा का पूरा जो माउंटेनियन स्ट्रक्चर है बेटा ये लगभग थर्टी फाइव किलोमीटर का है, लेकिन पिछले कुछ पंद्रह बीस सालों के अंदर मान सकते हैं हम कि फाइव टू सिक्स किलोमीटर बराबर ये धीरे धीरे सिकुड़ता चला जा रहा है, छोटा होते जा रहा है, पिघलता जा रहा है। तो जैसे जैसे ये पिघलता जाता जा रहा है तो सम हमको समझ जाना चाहिए कि धीरे धीरे बेटा गंगा के अंदर अब पानी जो है कम होता चला जाएगा। एक समय ऐसा आएगा कि जब ऑर्गिन ही ख़त्म हो जाएगा बेटा तो नदी का भी अस्तित्व ख़त्म हो जाएगा। तो ये समझने वाली बात है। ओके, तो ये वाले पार्ट में हम यहाँ तक देखते हैं बेटा, इसके बाद हम non conventional source of energy से नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। Okay, thank you.